नमस्कार साथियों समस्कार का यह सत्र अत्यन्त महत्वकुण है देश आजहादी के अमरित महोत्सव मना रहा है हिंदुस्तान में चारों दिशाओं में से इस आजहादी के अमरित महोत्सव के निमित रचनात्मक, सकारात्मक, जन हित के लिए राष्ट हित के लिए सामान्य नागरिक अनेक कारकम कर रहे हैं कदम उठा रहे हैं और आजहादी के दिवानों ने जो सपने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए सामान्य नागरिक भी इस देश का अपना कोईन कोई दाईत्व निभाने का प्रयास कर रहा है ये खबरें ये अपने आप में भारत के उजबल भविष्य के लिए शुप संकेत है कल हमने देखा है पिछले दिनों सम्विधान दिवस भी नए संकल्प के साथ सम्विधान के स्पिरिट को चरितार्थ करने के लिए हर किछी के दाईत्व के समन्द में पूरे देश ने एक संकल्प किया है इन सब के परिपेख्षव है हम चाहेंगे देश भी चाहेगा देश का हर सामान नागरिक चाहेगा कि भारत का संसत का यह सत्र और आगे वाने आज़ वाले भी सत्र आजहादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरिट था आजहादी के अमरुत महुत सब का जो स्पिरिट है उस्पिरिट के अनुकूल संसत भी देश हित में चर्चाएं करे देश की प्रगती के लिए रास्ते खोजे देश की प्रगती के लिए नए उपाये खोजे और इसके लिए यह सत्र बहुत ही विचारों की सम्रुद्धी वाला दुर्गामी प्रभाव पैदा करने वाले सकारात्मग निर्णवा वाला बने मैं आशा करता हूँ कि भविश्य में संसत को कैसा चलाया कितना अच्छा कॉंट्रिबिशन किया उस तराजु पे तोला जाए नकी किसने कितना जोड लगा करके संसाथ के सत्र को रोक दिया यह मांदन नहीं हो सकता है मांदन यह होगा कि संसत में कितने घंटे काम हुआ कितना सकारात्मग काम हुआ हम चाहते हैं सरकार हर विशय पर चर्चा करने के लिए त्यार है खुली चर्चा करने के लिए त्यार है सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए त्यार है और आज़ादी के अमरुत भावत्साओं में हम ये भी चाहेंगे कि संसद में सवाल भी हो संसाद में शान्ती भी हो हम चाहते हैं संसद में सरकार के खिलाब सरकार की नीतियों के खिलाब जितनी आवाद प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन संसद की गरीमा स्पीकर की गरीमा चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वो आचरन करें जो आने वाले दिनों में देश की युवापीडियू को काम आए सरकार के खिलाब